नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज है 10 नवंबर 2022। आज हम लोग देखेंगे कि हमारे द हिंदू के समाचार पत्र में कौन-कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं। सत्र को शुरू करने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना, BYJU'S exam prep IAS Hindi की तरफ से आपके लिए एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कराई जा रही है। इस वर्कशॉप का जो विषय रहेगा वो रहेगा कि जो हमारी 2023 की प्रारंभिक परीक्षा आने वाली है, तो अब जितना भी बचा हुआ टाइम है उसमें उस परीक्षा के प्रीलिम्स की तैयारी किस हिसाब से करनी है, किन किन विषयों को ज्यादा महत्व देना है, इन सब के बारे में इस वर्कशॉप में चर्चा करी जाएगी। ये जो वर्कशॉप है ये आपकी 13 नवंबर को सुबह 11 बजे से BYJU'S एग्जाम प्रेप की एप्लीकेशन पर लाइव होगी, तो इसको देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस वर्कशॉप में शामिल होने के लिए आपको क्या करना है, इस दिए हुए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा, आप उस लिंक पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो डेट याद रखिएगा 13 नवंबर प्रातःकाल 11 बजे। चलिए अब अपने सत्र को आगे बढ़ाते हैं। आज का सबसे पहला आर्टिकल जो है वो आपको फ्रंट पेज पर ही मिल जाएगा। इसको आप सेकंड पेपर से जोड़ सकते हैं, जहां पर हम लोग केंद्र राज्य संबंध और संविधान दोनों के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, पिछले कई महीनों से आप केरला के अंदर जो वहां पे सरकार है और जो वहां पे राज्यपाल हैं उनके बीच में जो विवाद होता चला आ रहा है उसके बारे में कई न्यूज आपने देखी होंगी। अब एक उसी श्रृंखला में एक नई चीज ऐड हो गई है, वो ये है कि केरला सरकार जो है उसने वहां के जो गवर्नर हैं उनको चांसलर के रोल से हटाने के लिए एक अध्यादेश निकालने की बात करी जा रही है। अब देखिए, यहां पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है कि पहली चीज यहां पर यह जानना कि जो गवर्नर हैं वो कुलपति होते हैं जो भी उस स्टेट की यूनिवर्सिटीज होती हैं, तो उस रोल में गवर्नर के पास क्या-क्या शक्तियां होती हैं। तो देखिए, पहली चीज, जो ये राज्यपाल का पद है ना, तो कोई भी व्यक्ति किसी राज्य का राज्यपाल बनता है उसके बाद ऑटोमेटिकली, जिसको एक शब्द अगर पॉलिटी के टर्म्स में यूज करें तो एक्स ऑफिशियो जिसको बोलते हैं, वो क्या हो जाता है, वो कुलपति हो जाता है राज्य के अंदर जितनी भी यूनिवर्सिटीज होती हैं उनका। एक्स ऑफिशियो का मतलब क्या होता है, जैसे आप उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ते हैं कि उपराष्ट्रपति के पद पर जो भी व्यक्ति नियुक्त होता है वो राज्यसभा का सभापति हो जाता है, पदेन सभापति। ऑटोमेटिकली राज्यसभा की जो सभापति का पद है वो उस व्यक्ति को मिल जाता है जो उपराष्ट्रपति बनता है। उसी प्रकार से यहां पर जो भी राज्य के गवर्नर होते हैं उनके पास ऑटोमेटिकली ये वाली पोस्ट आ जाती है कि राज्य की जितनी यूनिवर्सिटीज होंगी राज्य के अंदर उनके कुलपति कौन होंगे, राज्यपाल होंगे। अब यहां पर यह भी चीज याद रखिएगा, स्टेट रन यूनिवर्सिटी की बात हो रही है, यानी कि राज्य के द्वारा जो विश्वविद्यालय चलाए जा रहे हैं वहां पे। अब देखिए, जब कोई व्यक्ति ना राज्यपाल रहते हुए और स्टेट रन की यूनिवर्सिटीज जो होती हैं वहां के कुलपति बन जाते हैं, तो ये जो कुलपति का पद है इनका यहां पे, ठीक है, इसके बनते ही यहां पर आपको एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि हर राज्य की अगर बात करें ना तो उनके अपने अलग नियम होते हैं कुलपति की शक्तियों से संबंधित। जैसे एक उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताता हूं, यहां पर अगर केरला राज्य की बात करें तो केरला राज्य सरकार ने यहां पर जो भी गवर्नर होते हैं, तो पहली चीज तो देखिए जो गवर्नर है या राज्यपाल है, तो ये तो हमारे संविधान में ही लिखा है कि मंत्री परिषद जो होती है उसकी सहायता से, उसकी सलाह से ही वो काम करेंगे। बट एज ए चांसलर वो काम करते हैं, कुलपति के रूप में काम करते हैं, तो वो पूरी तरीके से स्वतंत्र होकर काम करेंगे। यहां पे मेरी बात को बड़े ध्यान से समझने के प्रयास करिएगा। केरला सरकार के अंतर्गत यह नियम है कि जो भी वहां पे गवर्नर नियुक्त होंगे वो जब गवर्नर के पद पे काम कर रहे होंगे तब वो मंत्रिपरिषद जो होती है उसकी सहायता से, उसकी सलाह से काम करेंगे। परंतु जब वो कुलपति के रूप में काम कर रहे होंगे तो वो पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं। यानी कि अब जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है ना, उनका उनके ऊपर कोई दबाव नहीं रहता, उन, उनकी सलाह लेना उनके लिए बाध्यकारी नहीं है। अब ये जो गवर्नर जो कुलपति की तरह काम करते हैं, तो देखिए एक्चुअली में क्या होता है, गवर्नर के पास वैसे भी पहले से ही बहुत सारे संवैधानिक कार्य दिए जाते हैं इनको। तो सोचिए कि अगर एक स्टेट है, उसके अंदर स्टेट द्वारा रन करे गए पांच यूनिवर्सिटीज हैं, अब पांचों यूनिवर्सिटीज के कुलपति ऑटोमेटिकली बन जाते हैं। तो अब ऐसा नहीं होता है कि ये हर यूनिवर्सिटी में जा जाके उसके जो रोजमर्रा के क्रियाकलाप हैं वो देखेंगे, क्योंकि इनके ऊपर ऑलरेडी बहुत सारे काम होते हैं। तो जब भी इंपॉर्टेंट कोई पद की नियुक्ति होती है, जैसे कि बात करी जाती है वाइस चांसलर की, ठीक है, ये तो चांसलर हो गए, अब वाइस चांसलर की नियुक्ति आएगी इन पांचों विश्वविद्यालय में, तो इसके लिए इनका रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब राज्यपाल जो है वो इनकी नियुक्ति करते हैं, तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा। या फिर कोई बहुत इंपॉर्टेंट निर्णय लेने की बात आती है विश्वविद्यालयों से संबंधित, तो वहां पर फिर गवर्नर का जो एक होता है कि विवेकाधीन शक्तियां वहां पर यूज होती हैं, ठीक है। ऐसे तो मान लीजिए जो भी वाइस चांसलर होता है वही सारे काम देखता है। दूसरा, जैसे राजस्थान सरकार का अगर उदाहरण लें तो राजस्थान में याद रखिएगा जो गवर्नर होते हैं ना, तो वहां पर ऐसा नहीं, ऐसी छूट गवर्नर को नहीं मिली है कि जब वो कुलपति के रूप में काम कर रहे होंगे तो उनको मंत्रिमंडल की सहायता की कोई आवश्यकता नहीं होगी, सलाह की कोई आवश्यकता नहीं होगी। नहीं, वहां पर वाइस चांसलर की जो नियुक्ति होगी उसमें भी इनको मंत्रिमंडल की सलाह से ही काम करना पड़ेगा, जबकि केरला सरकार ने ऐसा कोई भी नियम गवर्नर के लिए नहीं बनाया है। यहां पर वाइस चांसलर की नियुक्ति में ये अपना स्वतंत्र निर्णय भी दे सकते हैं। तो ये देखिए, इससे ये पता लगता है कि अलग-अलग राज्यों में जो कुलपति होते हैं उनकी जो शक्तियां हैं वो राज्यपाल को अलग-अलग तरीकों से दे, दे रखी गई हैं। तो ये तो एक पक्ष हो गया। तो इससे आपको ये पता लगा कि जो गवर्नर होते हैं वो जब कुलपति की तरह काम करते हैं तो उनके पास पावर्स क्या होती है। तो ये पावर होती है कि भाई वाइस चांसलर की जो नियुक्ति होती है या जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं उसमें इनका पार्टिसिपेशन, जो भागीदारी होती है वो रहती है। बाकी का जो काम होता है वो वाइस चांसलर संभालते हैं। अगर आप इसी तरीके से केंद्रीय विश्वविद्यालयों की बात करोगे तो वहां पे उसके ऑटोमेटिकली कुलपति कौन हो जाते हैं, जो हमारे राष्ट्रपति होते हैं, ठीक है। परंतु यहां पर बाध्यता होती है कि राष्ट्रपति जो है वो मंत्रिपरिषद की सलाह से ही काम करते हैं। तो एक तरह से राष्ट्रपति को यहां पर क्या बोल दिया जाता है कि कुलाध्यक्ष हो जाते हैं, और जो कुलपति होते हैं उनकी नियुक्ति भी केंद्र सरकार द्वारा करी जाती है, ठीक है। तो ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पर होता है, बट ये स्टेट गवर्नमेंट के लेवल पर होता है। अच्छा, कुछ और आपको इसमें जानने की यह भी आवश्यकता है कि देखिए आपको पता है कि यूजीसी के बारे में, तो अब जितने भी विश्वविद्यालय होते हैं, तो अब कोई भी कॉलेज है, कोई भी स्कूल होता है, तो वो किसी ना किसी संस्था से उसको मान्यता प्राप्त करनी होती है, तभी उसकी जो एक स्टेटस होता है कि भाई हाँ इस स्कूल में हम जाएंगे क्योंकि ये इस बोर्ड से संबंधित है, इस यूनिवर्सिटी में हम जाएंगे क्योंकि ये यूजीसी से है। तो जो यूजीसी है ना, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसने अपने रूल बुक में एक नियम निकाला हुआ है कि जो भी स्टेट के अंदर यूनिवर्सिटीज होती हैं उनके जब वाइस चांसलर की नियुक्ति की बात आएगी तो वो अधिकार किसको इन्होंने यूजीसी ने दे रखा है, गवर्नर को। तो यहां पर आप ये तर्क इसलिए भी यूज कर सकते हो कि भाई जैसे राजस्थान की बात करें तो वहां पर अगर गवर्नर वाइस चांसलर की नियुक्ति से सहमत नहीं है या वो चाहते हैं कि इस व्यक्ति को वाइस चांसलर बनाया जाए, अब चूंकि यूजीसी तो हर स्टेट के अंदर यूनिवर्सिटीज को मान्यता प्रदान करता है, तो यहां पर इस चीज को लिंक करा जा सकता है कि भाई यूजीसी के रूल बुक में लिखा हुआ है तो गवर्नर को यहां से एक अगर कंपलसरी नहीं तो एक तरीके की पावर मिलती है। अब चूंकि ये भी क्या है, ये भी एक ऐसा संगठन है जो सरकार के द्वारा बनाया हुआ है, तो कहीं ना कहीं गवर्नर को इनडायरेक्टली रूप में ये चीज पावर मिलती है। अब यहां पर केरला में दिक्कत यह है कि जैसे केरला सरकार ने बहुत सारे जो केरला के अंदर विश्वविद्यालय थे तो उनमें जो वाइस चांसलर की नियुक्ति करी थी तो उस पर प्रश्न उठाए थे यहाँ के राज्यपाल ने। तो इस वजह से केरला सरकार जो है वो चाहती है कि राज्यपाल को यहाँ पर कुलपति का जो पद है वो उससे हटा दिया जाए, यानी कि कुलपति के पद की जो शक्ति होती है, एक्स ऑफिशियो जो पद होता है, उसके पावर से इनको हटा दिया जाए। तो अब आप ये पूछेंगे कि भाई ऐसा क्या राज्य सरकारें कर सकती हैं, तो देखिए आपको पता होगा पुंछी आयोग के बारे में, तो इस आयोग ने जब अपनी रिकमेंडेशंस दी थी ना, तो उसमें एक रिकमेंडेशन ये भी थी कि जो राज्य सरकारें होती हैं वो राज्यपाल पर जो कुल कुलाधिपति के कार्य होते हैं ना, उनका बोझ ना डालें, उनको इस पावर से अलग कर दें, क्योंकि इनके पास मैंने आपको बताया कि ऑलरेडी बहुत सारे काम होते हैं। अब इनको आप एक एक्स्ट्रा काम और दे देते हो कि ये हर यूनिवर्सिटी का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको भी संभालें। तो इस आयोग ने यहां पर सिफारिश करी थी और केरला सरकार ने यही पुंछी आयोग का हवाला देते हुए इस चीज को बोला है कि भाई देखिए पुंछी आयोग ने भी ये चीज रिकमेंड करी थी, तो इस वजह से हम ये करना चाहते हैं। दूसरा अगर यहां पे बात करें तो राज्यपाल पर जो राज्य विधायिका है को महाभियोग चलाने का भी एक प्रावधान संविधान में शामिल किया जाना चाहिए, ऐसा भी सिफारिश पुंछी आयोग के द्वारा करी गई थी। राज्यपाल की जो नियुक्ति होती है आपको पता है पूरी तरीके से ये केंद्र सरकार पर निर्भर करती है, तो उसमें मुख्यमंत्री की, उस राज्य के मुख्यमंत्री की भी राय लेनी चाहिए। तो ये तीन सिफारिशें भी याद रखिएगा, ये राज्यपाल वाले विवाद में आप इनका भी लिंक दे सकते हैं कि पुंछी आयोग ने इस टाइप की सिफारिशें करी थी। आपको याद होगा कुछ समय पहले वेस्ट बंगाल में भी इसी तरीके का एक विवाद आया था, जिसमें यह बोला गया था कि वेस्ट बंगाल में जो वहां की चीफ मिनिस्टर हैं तो उन्होंने एक बिल लाई थी जिसका नाम था वेस्ट बंगाल यूनिवर्सिटी लॉ। इस बिल में भी यह प्रावधान था कि जो गवर्नर हैं उनसे जो कुलपति का पद है वो छीन के किसको मिल जाए, चीफ मिनिस्टर को। तो इस उदाहरण को भी आप यहां पे कोट कर सकते हो। अब अगला आर्टिकल देखते हैं, प्रश्न संख्या तेरह पे आपको मिलेगा। इसको आप फर्स्ट और थर्ड पेपर से जोड़ सकते हो। अब देखिए फर्स्ट पेपर में तो हम लोग जो भौतिक भूगोल है उसके बारे में पढ़ते हैं, तो ये भी भूभौतिकी जो घटनाएं होती हैं उसका संबंध है, प्लस आपदा प्रबंधन है। भूकंप जो है वो एक आपदा में आता है, प्राकृतिक आपदा में, तो दोनों ही तरीकों से आप इसको समझ सकते हैं। देखिए चर्चा में क्यों आया, आपको पता होगा नेपाल के अंदर एक 6.6 मैग्नीट्यूड का एक भूकंप आया है। तो अब यहां पर भूकंप का जो टॉपिक है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है कि जो एपी सेंटर था वो दोती जिले में था नेपाल के। एपी सेंटर का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। जैसे आपको पता होगा कि जहां पर भूकंप की उत्पत्ति होती है, ठीक है, उसको क्या बोला जाता है, फोकस बोला जाता है, या बात करी जाती है तो उद्गम केंद्र बोलते हैं। अब ये जो भूकंप होता है ये स्थल में जहां सबसे पहली बार महसूस करा जाता है, यानी कि फोकस के जो सबसे निकटतम का स्थान होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे अधिकेंद्र बोलते हैं या एपी सेंटर बोलते हैं। तो यहां के केस में एपी सेंटर क्या था, दोती डिस्ट्रिक्ट था, ठीक है। अब थोड़ा सा यहां पर भूकंप के बारे में जानते हैं। तो उसके पहले आपको यह जानना होगा कि भारत के अंदर जो भूकंप के जोन है, भूकंप के जोन बनाए गए हैं। भूकंप जोन का मतलब यह होता है, जैसे फर्स्ट से लेकर यहां पर फिफ्थ तक भूकंप जोन पहले बनाए गए थे। ये जो भूकंप जोन है ये भूकंप की तीव्रता और उससे होने वाले खतरे को दिखाते हैं। जो भूकंप जोन सबसे ज्यादा नंबर का होता है वहां पर सबसे ज्यादा नुकसान और सबसे ज्यादा खतरा होता है भूकंप आने का। जिसका नंबर कम होता है वहां पर खतरा भूकंप के आने का सबसे कम होता है। अब चूंकि आपको पता है कि जो भूकंप जोन फर्स्ट था उसको मिला दिया गया है सेकंड के साथ, तो यानी कि अब टोटल अगर बात करी जाए तो सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, चार टाइप के भूकंप जोन हमारे पास हमारे भारत में रह गए हैं, ठीक है। तो अब इस मानचित्र को अगर आप ध्यान से देखोगे तो पांचवें टाइप का जो भूकंप है वो जितने भी डार्क कलर से आपको नजर आ रहा होगा, ये वाला एरिया, ये वाला, ये वाला, ठीक है, तो ये वाला सारा एरिया जो है देख रहे हो आप, तो ये सब क्या है, आता है भूकंप जोन फाइव में। फाइव का मतलब है कि बहुत ज्यादा सेंसिटिव एरिया है ये। तो अब देखिए नेपाल भी कहीं ना कहीं इसी एरिया में आता है, और इस एरिया को अगर आप और भी ध्यान से देखोगे तो आपको ये हिमालयी रीजन दिखेगा। तो यानी कि हिमालयी रीजन का जो एरिया है वो भूकंप जोन फाइव में आता है। इसी के साथ साथ गुजरात के कच्छ का जो एरिया है वो भी आप देखेंगे तो भूकंप जोन फाइव के अंतर्गत आता है। अब ये एरिया फिफ्थ जोन इसको क्यों कहा जाता है, थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं। इसको जानने से पहले भूगोल में आपको आपने प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत पढ़ा होगा, तो उसी को हम लोग प्लेट टेक्टोनिक बोलते हैं। तो देखिए प्लेट टेक्टोनिक की जब बात करते हैं तो उसमें जो प्लेट्स होती हैं, ठीक है, तो उनके विचरण करने की जो दिशा होती है वो तीन टाइप की हो सकती है। या तो दोनों प्लेटें एक दूसरे के पास आ रही हैं, या दोनों प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही हैं, या फिर ना ही वो एक दूसरे के पास आती हैं ना ही वो एक दूसरे से दूर जाती हैं, वो एक दूसरे के समानांतर गति करती हैं। तो ये तीन टाइप की गतियां हम लोग प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत में पढ़ते हैं। अब जब प्लेटें, बड़े ध्यान से अब इस चीज को सुनिएगा, जब प्लेटें एक दूसरे के पास आती हैं तो एक मोमेंट ऐसा होगा कि प्लेट जो है वो आपस में टकराएंगी, ठीक है। तो कोई भी दो चीज है, मैं आपसे कोई भी दो, आप दो पेन ले लीजिए, पेन को जब आपस में टक्कर कराएंगे तो हल्का सा आपको जब टक्कर होगी तो एक टक्कर, उस टक्कर को आप फील कर पाएंगे। तो सेम एज इट इज, जब दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं तो जैसे ही आपस में टकराएंगी तो यहां पर क्या उत्पन्न होगा, भूकंप उत्पन्न होगा। इसी तरीके से जब दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जाएंगी, अब दो प्लेटें नहीं होती हैं, प्लेट तो यहां पर एक ही थी, प्लेट एक ही थी, अब नीचे से जो संवहनी तरंगे चलती हैं वो इस प्लेट में नीचे से लगातार बल आरोपित कर रही होती हैं, तो एक समय ऐसा आता है कि ये प्लेट बीच में से विभक्त हो जाती है। तो जब ये प्लेट विभक्त हो जाती है तो ये वाली प्लेट इस तरफ मूव करेगी, ये वाली इस तरफ मूव करेगी। तो जब ये प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही होती हैं तो, तो भी यहां पर एक कंपन महसूस होता है, तो उसको भी हम बोलेंगे क्या होगा, भूकंप आएगा। दूसरा, जब दो प्लेटों के बीच में आपस में घर्षण होता है ना, तो इस घर्षण से भी क्या होती है, ऊष्मा निकलती है। तो यही ऊष्मा जो है ये तरंग के फॉर्म में निकलती है, तो उससे भी कंपन होता है, तो उसको भी क्या बोलते हैं हम लोग, भूकंप आएगा। इतनी बात समझ में आई। जब दो प्लेटें आपस में टकराती हैं ना, तो जब एक प्लेट आप देख रहे हो दूसरी प्लेट के नीचे जा रही है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सबडक्शन बोलते हैं, या फिर अगर हिंदी में बात करें तो क्षेपण बोलते हैं। तो जब क्षेपण होता है तो क्षेपण में यदि जो अंदर जाने वाली प्लेट है, ठीक है, जो प्लेट अंदर जाएगी वो क्या करेगी, अब पृथ्वी के जितनी आप अंदर जाओगे टेम्परेचर बढ़ता जाता है, तो जितनी अंदर ये प्लेट जाएगी तो प्लेट का अब क्या स्टार्ट हो जाएगा, गलन स्टार्ट हो जाएगा। तो प्लेट अब गल के किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, मैग्मा में। यही मैग्मा उठ के जब ऊपर आता है पृथ्वी की परतों को तोड़ते हुए, तो यहां पर ज्वालामुखीता देखने को मिलती है। सेम एज इट इज यहां पर भी आप देखोगे कि जब दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जाती हैं तो मैग्मा को बीच में से स्थान मिल जाता है आने का, तो यहां पर भी आपको ज्वालामुखीता देखने को मिलेगी। तो ये केस आपको समझ में आया होगा कि भूकंप जो है वो इन तीनों ही केसेस में आपको देखने को मिलेगा। अब यहां पर अगर बात करें नेपाल की या हिमालय रीजन की, तो देखिए आपको यह पता होना चाहिए कि जो हमारी यहां पर भारतीय प्लेट है, ठीक है, भारतीय प्लेट को अगर मैं आपको मैप में दिखाऊं तो यहां से ऐसे निकली हुई है भारतीय प्लेट, ठीक है, तो ये भारतीय प्लेट है और ऊपर कौन सी प्लेट है, ये यूरेशियन प्लेट है, ठीक है। आपने पढ़ा होगा हिमालय के निर्माण के बारे में, तब आपने इन प्लेट्स के बारे में पढ़ा होगा। तो ये यूरेशियन प्लेट और ये भारतीय प्लेट, ये दोनों आपस में टकराती हैं। अब चूंकि दोनों ही महाद्वीपी महाद्वीपी प्लेटें हैं तो किसी भी प्लेट का बहुत ज्यादा अंतःक्षेपण नहीं हुआ है। हालांकि यहां पर अगर देखोगे आप तो जो इंडियन प्लेट है वो नीचे गई है और जो यूरेशियन प्लेट है वो ऊपर चढ़ी है। तो ये जब दोनों प्लेटें इस जगह पर आपस में टकराई हैं, ठीक है, तो भारतीय प्लेट का हल्का सा क्षेपण हुआ है। अब ज्यादा क्षेपण नहीं हुआ है, क्योंकि ज्यादा क्षेपण होता तो यहां पर प्लेट गलती और इससे निकलता मैग्मा। तो आप कभी नहीं देखोगे कि हिमालय पर्वत में कभी भी आपको ज्वालामुखीता के लक्षण दिखेंगे। ज्वालामुखीता के लक्षण वहीं पर दिखेंगे जहां पर प्लेट एक निश्चित दूरी तय करेगी अंदर जाने में। अब देखिए यहां पर इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, यहां पर जो है प्लेट टकराई है दोनों प्लेट्स, ठीक है, ये भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट। तो इसी मुहाने पर स्थित है क्या, हमारा हिमालय बना है, और हिमालय पर ही स्थित कौन सा है देश है, नेपाल। तो अब जब भी इन प्लेटों में हल्का सा भी मूवमेंट होता है तो नेपाल बहुत ज्यादा सेंसिटिव एरिया में आ जाता है, जहां पर ये जो कंपन है, अब देखो भाई दो प्लेटें इतनी भारी भारी प्लेटें आपस में जब टकरा रही हैं तो जाहिर सी बात है यहां पर क्या होगा, कंपन होगा। तो उसी कंपन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, भूकंप बोलते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा कारण हो जाता है नेपाल में भूकंप के आने का। चलिए अगला आर्टिकल आपको प्रश्न संख्या 12 पर मिलेगा, उसको आप फर्स्ट और थर्ड दोनों पेपर से जोड़ सकते हैं। फर्स्ट पेपर में बेसिकली हम लोग जल स्रोत की बात करेंगे और थर्ड पेपर में हम लोग संरक्षण की बात करते हैं। देखिए यहां पर एक आंकड़ा सामने आया है और वो आंकड़ा किसने दिया है? वो आंकड़ा दिया है सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड ने, CGWB ने। अभी इस संस्था के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। इसने ये बताया है कि भारत के अंदर टोटल अगर ग्राउंड वाटर की बात करें, ग्राउंड वाटर का मतलब होता है भूजल, यानी कि मान लो ये स्थल है तो इसके अंदर कितना भूजल का स्रोत है। तो हमारे पास जो स्रोत देखा गया, ये 2022 का आंकड़ा यहां पर इस रिपोर्ट में प्रदर्शित करा गया, वो मैं आपको बता रहा हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा, ये आप मुख्य उत्तर परीक्षा में यूज करेंगे। तो 437 billion cubic metre, 437 billion cubic metre भूजल जो था वो भारत के अंदर था। अब देखिए भारत में होता क्या है, कृषि होती है, ठीक है, प्लस उद्योग, प्लस जो घरेलू, इन तीनों ही उपयोग में हम जल का उपयोग करते हैं। आप अगर कृषि की बात करें तो वहां पर सबसे प्रमुखता से जल का उपयोग होता है सिंचाई में, वहां पर ट्यूबवेल लगाए जाते हैं, कुएं होते हैं। उद्योगों की बात करें तो वहां बड़े-बड़े हॉर्स पावर की मोटर्स होती हैं। घरेलू उपयोग की बात करें तो यहां पर भी हमारे घरों में मोटर के द्वारा पानी आता है। तो हर जगह से क्या हो रहा है, बेसिकली भूजल से हम लोग जो जल है उसका यूज करते हैं, यानी कि जमीन के अंदर जो जल स्टोर होता है वही जल का वापस से हम लोग उपयोग करते हैं। तो 437 फिगर जो था, इतना तो भारत के पास भूजल था, परंतु हमने जितना भूजल यूज करा है ना वो केवल है दो सौ उनतालीस। इतनी बात समझ में आई। यहां पर इस आर्टिकल में बोला गया है कि 18 वर्षों का एक आंकड़ा देखा गया और 18 वर्षों में पहली बार ऐसा है कि हमने इतना कम भूजल का प्रयोग किया है। जैसे इसकी तुलना यहां पर इस आर्टिकल में कराई गई है। 2020 का एक आंकड़ा मैं आपको बताता हूं। 2020 में टोटल भारत के अंदर भूजल था 436। अब 436 में से जो यूज करा गया वो था 245। इसी तरीके से 2017 का एक आंकड़ा इस आर्टिकल में दे रखा है, तो टोटल भारत के पास जल था 432 और जिसमें से यूज करा गया दो सौ उनचास। तो देखिए ध्यान से, दोनों ही दो सौ उनतालीस से ज्यादा हैं। और यहां पर इसके साथ ही साथ 2004 की तुलना करी जा रही कि 2004 में ना केवल 231 यूज करा गया था। 2004 के बाद यानी कि अब 18 साल हो गए होंगे, ये हो गया फर्स्ट लोएस्ट और ये हो गया सेकंड लोएस्ट, यानी कि 18 साल की अगर बात करें तो सबसे कम भूजल का उपयोग 2022 में देखा गया है। एक तरह से तो ये अच्छी बात भी है कि हम लोग ने भूजल का जितना कम उपयोग करा तो अब भूजल जो है वो स्टोर रहेगा, उसको हम लोग जब भी आवश्यकता पड़ेगी तब हम लोग उपयोग कर सकते हैं। यहां पर देखिए अब भूजल हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया घरेलू की बात करें, कृषि की बात करें या उद्योगों की बात करें, हर सेक्टर में वाटर का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है।
अब यहाँ पर जो कमी होती है, जैसे कमी हो जाती है भूजल की, तो उसके कारण क्या होते हैं, तो कृषि उसका सबसे प्रमुख कारण कहा जाता है। और कृषि में भी अगर बात करें तो हरित क्रांति के बाद आप देखोगे जिस तरीके से जो फसलों की पैदावार में वृद्धि हुई है, तो उसमें मैक्सिमम अमाउंट जल का कहां पे लगता है, सिंचाई करने में। कई बार ऐसा होता है कि भाई यहाँ पर सिंचाई में बहुत सारा जल ऐसा होता है जिसका दुरुपयोग भी हो जाता है, ठीक है। ठीक समय पर जब खेत में पूरी तरीके से पानी चला गया है तो उस टाइम पानी को बंद कर देना ट्यूबवेल से, मोटर से, तो वो हो नहीं पाता, तो उससे बहुत ज्यादा दुरुपयोग होता है। प्लस अगर बात करें उद्योग, जितने उद्योग धंधे लगेंगे उतनी ज्यादा उद्योगों में जल की आवश्यकता होगी। अब उतना वो लोग बड़े बड़े हॉर्स पावर की मोटर्स लगा के अपने के यहाँ जल लेते हैं। और फिर दूसरा उद्योग से यह भी नुकसान होता है कि इससे निकलने वाला जो कूड़ा कचरा होता है वो भी क्या होता है कि पास के नाले में, नदियों में, नहरों में बहा दिया जाता है, तो उससे भी प्रदूषण हो जाता है जल के अंदर। अपर्याप्त विनियमन, कोई भी सरकार ऐसा काम नहीं करती है, मतलब ऐसा कोई नियम नहीं बनाती है जिससे क्या है कि जल का जो दुरुपयोग कर रहे हो तो उन पे प्रॉपर तरीके से दंड लगाया जाए। कई बार आप देखते होंगे शहरों में जो लोकल का प्रशासन होता है वो ये नियम निकाल देता है कि भाई अब जो गाड़ियों की दो पहिया, तिपहिया, चार पहिया वाहनों की धुलाई होगी वो शहरों के अंदर नहीं होगी। तो इस टाइप के नियम निकाले जाते हैं जब थोड़ा सा ये देखा जाता है कि जो जल है उसकी शॉर्टेज हो रही है। संघीय मुद्दे की बात करें तो यहाँ पर देखिए जल जो विषय है वो राज्य का हो जाता है, तो कई बार ऐसा होता है कि राज्य वर्सेस सेंटर की जब बात करते हैं तो केंद्र सरकारें ये उम्मीद करती हैं कि राज्य सरकारें इसको बचाने के लिए कोई नियम कानून बनाएंगी, जबकि ऐसा नहीं है, दोनों सरकारों का अपने अपने स्तर पर कर्तव्य होना चाहिए। अगर सरकार की हम अन्य पहलों की बात करें कि कौन कौन से पहल सरकार ने चलाए हैं भूजल को बचाने के लिए, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है अटल भूजल योजना, जिसको अटल जल भी बोलते हैं। तो सबसे पहली चीज तो याद रखिएगा कि वर्ल्ड बैंक से ही इसको सपोर्ट दिया गया है फाइनेंशियली। अगर एक बार चेक कर लीजिएगा, 6000 करोड़ रुपए के आसपास वर्ल्ड बैंक ने यहां पर फाइनेंस किया है। इस बेसिकली योजना में करना क्या है कि हमें ऐसे भूजल की तलाश करनी है जिनका बहुत ज्यादा अधिक मात्रा में दोहन कर दिया गया है, तो उस जगह पर, उस एरिया में हमें ऐसी योजनाएं बनानी है जिससे कि वहां के भूजल को फिर से रिस्टोर करा जा सके। उसी तरीके से देखिए ये एक अन्य कार्यक्रम है जिसको बोलते हैं जलभृत मानचित्रण कार्यक्रम। एक्वीफायर का मतलब वही होता है कि भूजल, जहां पर जैसे पृथ्वी के अंदर कोई चट्टान है, ठीक है, तो उसमें जो जल भरा हो रहा है, तो एक ऐसा ये इस, इसको बोलते हैं एक्वीफर, ठीक है। एक ऐसी मानचित्र प्रणाली तैयार करनी है कि पूरे भारतवर्ष में हमको ऐसा देखना है, उस मानचित्र में ये पता होना चाहिए कि कहां कहां पर ये इस तरीके के जलभृत जो हैं वो हैं, उसमें जल की मात्रा कितनी है, कौन कौन से जलभृत जो है वो संकट की स्थिति में है। तो इस टाइप की योजनाएं जो हैं ये आप मुख्य उत्तर परीक्षा में लिख सकते हैं। अब अगर बात कर लें कि केंद्रीय भूमि जल बोर्ड के बारे में, तो सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज याद रखिएगा, जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। एक इंपॉर्टेंट चीज की 1970 में ना सबसे पहले ये कृषि मंत्रालय के अंतर्गत आता था, तो इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। अब बेसिकली इस भूमि जल बोर्ड, इसके नाम में ही भूमि जल आ रहा है, तो इसका काम ही होता है कि भूमि जल जो है उसको किस तरीके से संरक्षण करा जाएगा, कैसी कैसी योजनाएं उसके बारे में लाई जाएंगी, उसका क्रियान्वयन कैसे करा जाएगा, ठीक है। तो ये सारा काम ये देखते हैं। अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो ये आपको फरीदाबाद में मिलेगा, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। अगला आर्टिकल देखिए आपको प्रश्न संख्या 8 पे मिलेगा, इसको आप थर्ड पेपर से जोड़ सकते हैं, जहां पर हम लोग पर्यावरण प्रदूषण की बात करते हैं।
यहाँ पर देखिए पिछले कई आर्टिकल्स में से, जैसे हम लोगों ने स्टबल बर्निंग के बारे में, पराली जलाने के बारे में पढ़ा था, कई सारे आर्टिकल्स आ गए दिल्ली के ऊपर कि वहां की जो वायु गुणवत्ता है वो निरंतर खराब होती जा रही है, उसका स्तर निरंतर गिरता जा रहा है। तो उसी श्रृंखला में एक ये नया आर्टिकल जोड़ा गया है जिसमें दिल्ली के बारे में जो प्रदूषण हो रहा है तो उसमें बहुत समय पहले से एक अध्ययन करा गया, उस अध्ययन के जो मुख्य मुख्य पॉइंट्स थे वो मैं आपको बताता हूं। देखिए यहाँ पर राइटर बताते हैं कि ये जो दिल्ली प्रदूषण इतना हाईलाइट रहता है, इसकी स्टोरी 1995 से स्टार्ट हुई थी, जब सुप्रीम कोर्ट में एक पर्यावरणविद थे एमसी मेहता, उन्होंने दिल्ली के अंदर जो उद्योग धंधे थे जो प्रदूषण फैलाते थे उसके बारे में एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में जारी की थी। तब यहां सुप्रीम कोर्ट ने यह बताया था कि भाई देखिए दिल्ली में प्रमुख जो प्रदूषण होता है उसके दो प्रमुख कारण हैं, ठीक है, एक तो कारण है वाहन और दूसरा कारण है उद्योग। अब जैसा मैंने आपको बताया कि उन्नीस सौ पंचानवे में यह केस आया था सुप्रीम कोर्ट के पास, तो सुप्रीम कोर्ट ने यह दो मुख्य कारण बताए। ये दो मुख्य कारण बताने के साथ ही साथ उन्नीस सौ छियानवे में सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर निकाला और उस ऑर्डर में यह कहा गया कि दिल्ली के अंदर तेरह सौ ऐसे उद्योग जो सबसे ज्यादा प्रदूषण करते हैं उनको दिल्ली के रेजिडेंशियल एरिया, रेजिडेंशियल एरिया का मतलब होता है जहां पर लोग रहते हैं, ठीक है, वहां से इनको बाहर और दूर करा जाएगा, दूर स्थापित करिए आप। और ऐसा ये बोला गया कि इसको देखिए इकट्ठा तो आप तेरह सौ उद्योग को हटा नहीं सकते हैं क्योंकि वहां पे बहुत सारे लोग रोजगार करते हैं, बहुत सारा इसका इसको वापस एक जगह से दूसरी जगह स्थापित करने में बहुत ज्यादा अवसंरचना का विकास करना पड़ेगा। तो यहां पर कोर्ट ने बोला था कि ठीक है, आप चरणबद्ध तरीके से फेज मैनर में इसको आप करेंगे। जब ये उन्नीस सौ छियानवे में इस टाइप का सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के लिए नियम बनाना स्टार्ट किया ना, तब से लेकर दिल्ली सरकार जो है फिर वहां पर उसके प्रदूषण को रोकने के लिए खुद से जागरूक हुई और खुद से पर्यावरण मंत्रालय के साथ मिलकर किस तरीके से दिल्ली में प्रदूषण को कम किया जाए इसके बारे में विचार करना स्टार्ट किया। और इसी का परिणाम यह हुआ कि उन्नीस सौ अंठानवे में ठीक दो साल के बाद एक अथॉरिटी बनाई गई, उसका नाम बनाया गया EPCA, environmental pollution control authority of Delhi. इस संस्था ने ना फिर अब दिल्ली के प्रदूषण को और अच्छे से एनालाइज करना स्टार्ट किया और एनालाइज करके इन्होंने ये पाया कि जो डीटीसी की बसेस होती हैं, दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की, जो टैक्सी होती हैं, जो आप ऑटो होते हैं, सबसे ज्यादा प्रदूषण इनसे होता है। और इनको प्रदूषण से बचाने के लिए क्या करा जाए, तुरंत इनके अंदर क्या फिट करी जाए, सीएनजी किट, यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस किट। और उन्नीस सौ नब्बे से पहले के जो भी ऑटो हैं, जो भी बसेस हैं, उनको क्या करा जाए, दिल्ली के अंदर से हटा दिया जाए, यानी कि दस साल पहले के जितने भी इंजन्स हैं यहाँ पर, इन सबको दिल्ली के अंदर से हटाया जाए और जो नए इंजन्स हैं उनको सीएनजी में कन्वर्ट करा जाए। अब देखो, सोचो कि अब ऑटो वाला जो होता है वो ऐसा तो नहीं है कि हर दो तीन साल में अपना ऑटो चेंज कर देगा या टैक्सी वाला अपनी टैक्सी चेंज कर देगा। तो ये लोग तो बहुत समय से समय तक एक ही टैक्सी को रखते हैं, एक ही ऑटो को रखते हैं, ठीक है, और अपनी जीविकोपार्जन करते हैं।
तो ऐसा देखा गया कि टोटल वहां पर पचपन हजार के आसपास जो ये कॉमर्शियल व्हीकल्स थे वो यहां पर बंद हो गए, क्योंकि उनके सबके साथ ये प्रॉब्लम आ रही थी। अब सोचिए इतनी बड़ी मात्रा में जब पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद हो जाएगा तो अब यहां पर पब्लिक क्या करेगी? आप खुद सोच के देखो इस चीज को, लॉजिक समझो। पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद है तो पब्लिक क्या करेगी? अब पब्लिक को तो स्कूल जाना है, उसको तो ऑफिस जाना है, उसको रोजमर्रा के काम करने हैं, तो अब वो क्या करेंगे? वो अपनी private car, private scooter, motorcycle ये सब खरीदना स्टार्ट करेंगे। तो ऐसा देखा गया इस निर्णय की वजह से आज की डेट में अगर बात करें तो दिल्ली की पॉपुलेशन अगर उन्नीस सौ संतानवे से आप काउंट कर लो लास्ट पॉपुलेशन 2011 की, तो पॉपुलेशन में जो बढ़ोतरी हुई है, जनसंख्या तो केवल 45% बढ़ी है, परंतु दिल्ली के अंदर जो वाहन है उसमें 250% की बढ़ोतरी हो गई है। क्योंकि भाई पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, पब्लिक को जाना है तो उसको अपने वाहन प्राइवेट खरीदने पड़ेंगे। हर व्यक्ति ने अपने पास उसकी मोटरसाइकिल है, स्कूटर है, स्कूटी है, कार है, तो वो इन सब का उपयोग करने लगा। तो जनसंख्या देखिए केवल 45% बढ़ रही है, परंतु 250% वहां पे जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं वो बढ़ रहे हैं। इतनी चीज समझ में आ गई। यहां पर एक और संस्था का नाम आता है N double A Q S, इसको बोलते हैं national ambient air quality standard. ये सी पी सी बी जो बोर्ड है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, उसके उसने ऐसे कुछ स्टैंडर्ड मानक सुझाए हैं कि इन मानकों के आधार पर हम दिल्ली को नापेंगे कि दिल्ली कितना प्रदूषण करता है। तो अब पहले तो इन स्टैंडर्ड में बहुत कम पैरामीटर होते थे, अब की अगर बात करें तो टोटल 12 पैरामीटर्स हो गए हैं। उन पैरामीटर्स के नाम याद रखिएगा, sulphur dioxide, nitrogen oxide, particulate matter 2.5 और 10 दोनों ही इसमें कवर होते हैं, ओजोन, लेड, कार्बन, अमोनिया, ठीक है। जैसे एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करते हैं तो चलिए कमेंट करके बताइए एयर क्वालिटी इंडेक्स कितने पैरामीटर्स में नापा जाता है और कौन-कौन से पैरामीटर्स हैं वो। तो इन्होंने अपने स्टैंडर्ड के हिसाब से अब दिल्ली का प्रदूषण जो है वो नापना स्टार्ट किया कि भाई इसमें दिल्ली की हवा में बात करी जाएगी ओजोन कितनी है, पीएम 2.5 कितना है, पीएम 10 कितना है, तो इसके अकॉर्डिंग वहां के हवा को प्रदूषित के स्तरों में विभाजित करा जाएगा। अब यहां पर राइटर बताते हैं कि देखिए जब सर्दियां आ जाती हैं ना, विंटर्स आते हैं, तो दिल्ली में फिर देखिए प्रदूषण की बात एकदम से होने लग जाती है। तो यहां पर एक सरकारों की यह भी कमी रहती है कि जब आपको ऐसी सूचनाएं मिलती हैं कि दिल्ली की जो वायु है वो गंभीर स्तर पर पहुंच गई है उसका प्रदूषण, तब आप क्या करते हो, फिर ऑड इवन निकालना स्टार्ट करते हो, जो ग्रैप प्रोग्राम था उसको एक्टिवेट करना स्टार्ट करते हो। तो आप यही काम स्टार्टिंग से क्यों नहीं करते? दिल्ली के प्रदूषण के लिए यही नियम कानून जो पॉलिसीज हैं वो आप स्टार्टिंग से क्यों नहीं बनाते? दूसरा, विंटर्स में यहाँ राइटर बताते हैं एक और रीजन भी होता है कि यहाँ पर जो प्रदूषण है वो बढ़ जाता है। देखिए ये तो ज्योग्राफी का एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट है कि जब तापमान अधिक होता है, ठीक है, तो मान लो ये स्थल मंडल है, यहाँ का तापमान बहुत अधिक है, तो कोई भी वायु आती है तो वो क्या करेगी, यहाँ पर इस स्थल मंडल के कारण ये भी गर्म हो जाएगी और गर्म होके क्या हो जाएगी, ऊपर उठ जाएगी। तो यहाँ पर कौन सा प्रेशर हो जाएगा, लो प्रेशर। ऊपर कौन सा प्रेशर हो जाएगा, हाई प्रेशर। तो यहाँ पर कोई वायु रुक नहीं पाती है, तो वायु के साथ जो कण होते हैं वो भी ऊपर उठ के चले जाते हैं। परंतु ठंड में क्या होता है, टेम्परेचर लो होता है, तो यहाँ पर हाई प्रेशर होगा, तो जो ऊपर की वायु होती है ना वो यहाँ पर आती है, ठीक है, मतलब आती क्या है, हाई प्रेशर बनी इसलिए रहा है क्योंकि यहाँ सारी वायु नीचे आ गई होगी, तो यहीं पर रहता है मानव। तो जब वायु जो है वो नीचे बैठती है ना, तो उसमें जो भी कण होते हैं वो हमारे श्वास के माध्यम से हमारे शरीर के अंदर जा सकते हैं। तभी हम लोग बोलते हैं कि ऊपर जाने वाली वायु जो है वो नीचे बैठ जाती है, तो ये बहुत बड़ा एक कारण बन जाता है। दूसरा कारण यहाँ पर बन जाता है स्टबल बर्निंग का। कितने सारे सरकार ने नियम कानून निकाले, परंतु अभी भी स्टबल बर्निंग जो है वो उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, ये जो खेत होते हैं यहाँ पर इनमें देखी जाती है। तो ये भी एक बहुत प्रबल कारण है यहाँ के प्रदूषण का। यहाँ पर राइटर बताते हैं कि दिल्ली में जितना प्रदूषण होता है उसका अकेले 30% जो प्रदूषण होता है वो हमारी जो गाड़ियां होती हैं इससे निकलने वाले धुएं से होता है। अगर वहां पर जो मृदा है, ठीक है, इसके धूल की बात करेंगे तो ऐसा प्रदूषण जो है वो 20% का है। उद्योगों धंधों की बात करें तो उनसे 15% प्रदूषण में कंट्रीब्यूट करते हैं। और दिल्ली के बाहर की अगर बात करें, दिल्ली के बाहर से जो प्रदूषण दिल्ली के अंदर आता है उसका भी रेशियो 30% है। अब इसी में क्या हो जाता है, इसी में पराली जलने को बोल दिया जाता है। तो इस तरीके का जो हमारे पास आंकड़ा है, तो सरकारों को चाहिए कि इन सब आंकड़ों पे अलग-अलग अपना ध्यान केंद्रित करके और नियम कानून बनाए, और वो नियम कानून 12 महीने चलने चाहिए। जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको बढ़ाना चाहिए ताकि लोग जो हैं प्राइवेट ट्रांसपोर्ट की तरफ कम जाएं, अपना पर्सनल व्हीकल को कम खरीदें, उन्हें घर जाना है, ऑफिस जाना है, कहीं पे भी जाना है तो वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करें। तो ये था इस पूरे आर्टिकल का सार। चलिए अगला आर्टिकल देखते हैं, प्रश्न संख्या 6 पे मिलेगा, इसको आप थर्ड पेपर से जोड़ सकते हैं। यहाँ पर हम लोग विभिन्न सुरक्षा बल और संस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे। देखिए इस आर्टिकल में बेसिकली बताया क्या गया है कि अभी हाल ही में हमारे गृह मंत्रालय द्वारा एक सम्मेलन हुआ था, तो अब उस सम्मेलन में हमारे गृह मंत्री थे और कई सारे राज्यों के गृह मंत्री थे और जो पुलिस के बड़े ऑफिसर्स थे वो सब आए थे, परंतु यहाँ पर पश्चिम बंगाल की तरफ से वहां पर कोई बड़ा ऑफिसर यहाँ पर नहीं देखा गया। तो एक तरीके से देखो आप इसको भी जोड़ सकते हो कि सेंटर वर्सेस स्टेट के संबंध में। तो वेस्ट बंगाल ने ये यहाँ पर तर्क दिया कि भाई हमारे यहाँ दुर्गा पूजा थी, तो जो भी पुलिस के बड़े अधिकारी थे वो सब इस दुर्गा पूजा को अच्छे से हो जाए, इसमें दुर्घटना ना हो, तो उन सब की देखभाल कर रहे थे वहां पर, इस वजह से वो यहाँ पर इस मंच पर आ नहीं पाए। दूसरा यहाँ पर राइटर एक उदाहरण लेते हैं तमिलनाडु का। तमिलनाडु में पता है आपको कोयम्बटूर में कार में बम ब्लास्ट हुआ था, तो पहले तो तमिलनाडु की लोकल पुलिस इस केस को देख रही थी, बाद में एनआईए को यहाँ पर केंद्र सरकार द्वारा बोला गया कि वो उस केस की जांच करेगी। तो यहाँ पर इस केस में कुछ ठोस इसका परिणाम निकल नहीं पाया, तो एनआईए ने यह बोला कि हमको बहुत देर में तमिलनाडु पुलिस ने केस सौंपा था, जबकि तमिलनाडु पुलिस का यह कहना था कि ऐसा कुछ भी डिले नहीं हुआ। तो इस तरीके से देखिए एक तरह से जो हमारी सुरक्षा एजेंसियां हैं तो उनके बीच में भी एक मतभेद देखने को मिला। तो यहाँ पे राइटर शुरुआत करते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल के विजन के रूप में।
यहां पर ये बताते हैं कि देखिए हमारे पहले जो गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, इन्होंने सेंटर स्टेट के रिलेशंस को मजबूत करने के लिए इन्होंने जो ये IAS है या आईपीएस है इसकी हमेशा से वकालत करी थी। जबकि उसी टाइम पर संसद के अंदर बहुत लोग ये चाहते थे कि जो IAS और आईपीएस जैसी संस्थाएं इनको समाप्त कर देना चाहिए। सरदार वल्लभ भाई पटेल की पार्टी थी, जिस पार्टी से थे कांग्रेस, वो भी नहीं चाहती थी कि इन संस्थाओं को आगे कंटिन्यू करा जाए। परंतु सरदार वल्लभ भाई पटेल का कहना था कि नहीं, जिस तरीके से हमने भारत का एकीकरण करा है उसमें इन सिविल सेवकों की भूमिका बहुत ज्यादा है, तो इनको समाप्त नहीं करना है। हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि इनके सिविल सर्विसेज में यानी कि IAS और आईपीएस के बीच में जितना भली भांति हम लोग सामंजस्य बिठा पाएं। अब देखिए होता क्या है, IAS और आईपीएस जो होते हैं ये तो केंद्र सरकार की नौकरियां होती हैं, परंतु इनकी नियुक्ति कहां पर होती है? राज्य सरकारों में, राज्यों के अंदर। तो यहां पर केंद्र और राज्य के बीच में भी संबंध अच्छे स्थापित करे जा सकते हैं इनके माध्यम से, और आपस में भी इनके संबंध अच्छे स्थापित करे जा सकते हैं। परंतु आज की डेट में अगर देखा जाए तो होता क्या है कि स्टेट और सेंटर के बीच में जो ये विवाद रहता है उसमें क्या होता है कि हमारी पुलिस में जो बहुत कर्मठशील व्यक्ति होते हैं, जो वहां पे हमारे देश का बेस्ट टैलेंट होता है, तो उसको हम लोग अच्छे से यूज नहीं कर पाते। और इसमें गलती दोनों की है, गलती किसी एक पक्ष की नहीं है। तो दोनों को ही एक मंच पर आके इस तरीके की जो बैठकें हैं उनको करना चाहिए और आपस में एक दूसरे की प्रॉब्लम्स को सुनना चाहिए, जिससे कि हम अपने बेस्ट टैलेंट का यूज कितने अच्छे से और कर सकते हैं। कई बार ऐसा राज्यों द्वारा आरोप लगाया जाता है केंद्र सरकार के ऊपर जो सीबीआई संस्था है, इसका सीबीआई संस्था का या जो ईडी संस्था है इसका गलत तरीके का उपयोग करती है केंद्र सरकार, इसको अपने हथियार के रूप में इस्तेमाल करती है, तो ये भी आरोप लगाए जाते हैं। और जब केंद्र सरकार से इस विषय पे पूछा जाता है तो वो कहता है कि राज्य सपोर्ट नहीं करते, राज्य सहयोग नहीं करते। यदि सीबीआई किसी राज्य के अंदर जांच करने जाती है तो वहां पर उसको जांच अच्छे से करने नहीं दिया जाता है। यहां पर राइटर बताते हैं, देखिए पुलिस जो है वो तो राज्य का विषय है जैसा कि संविधान में दे रखा है, बट इसका मतलब ये नहीं हो जाता है कि केंद्र सरकार का उसके ऊपर कोई राइट नहीं रहता। जबकि पुलिस की अगर ट्रेनिंग की बात करें, पुलिस की टेक्नोलॉजी की बात करें, उनकी हथियारों के खरीद फरोख्त की बात करें, तो ये सबकी जिम्मेदारी, दो चीजों की जिम्मेदारी किसके ऊपर होती है? केंद्र सरकार के ऊपर। तो केंद्र सरकार का भी रोल होता है पुलिस के अंदर। केंद्र सरकार इनको ट्रेनिंग दिलाती है किस तरीके से आतंकवाद को रोका जा सकता है, कैसे जो लॉ एंड ऑर्डर होता है उसको कैसे बहुत अच्छे से संभाला जा सकता है। तो ये सारी ट्रेनिंग देता कौन है? ट्रेनिंग वाली जो पावर है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आती है। अब देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल जो नेशनल पुलिस एकेडमी हैदराबाद में है, तो वहां पर सारे आईपीएस की ट्रेनिंग होती है, और वहां पे ट्रेनिंग लेने के बाद, यानी ट्रेनिंग कौन दे रहा है? केंद्र सरकार। और ट्रेनिंग लेने के बाद जो ये नियुक्तियां हो रही हैं वो राज्य सरकार के अंतर्गत हो रही हैं। तो यहां पर राइटर बताते हैं कि हमें एक ऐसे लीडरशिप की जरूरत है जो दोनों के बीच में सामंजस्य को बहुत अच्छे से बिठा पाए, तभी हम इतने अच्छे टैलेंट का, इतने अच्छे रिसोर्स का अच्छे से यूज कर पाएंगे सेंट्रल लेवल पर भी और स्टेट लेवल पर भी। तो ये था इस पूरे आर्टिकल का सार। चलिए आज मैं आपसे दो प्रश्न पूछता हूं। पहला प्रश्न, हाल ही में एक त्यौहार चर्चा में था, तोखू इमोंग। आपको बताना ये किस चीज का त्यौहार है और कौन सी जनजाति इसको मनाती है। दूसरा, ब्लैक सी ग्रेन इनिशिएटिव, ये भी हाल ही में चर्चा है, आपको बताना ये क्या इनिशिएटिव है। अब मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न में नजर, नजर डालते हैं। सबसे पहला प्रश्न, दिल्ली में बढ़ते वायु प्रदूषण के कारण क्या है? इस दिशा में सरकार द्वारा किए गए उपायों और उनकी प्रभावशीलता का वर्णन करना है। दूसरा, भारत में भूजल की कमी की स्थिति की चर्चा करें और संबंधित समस्याओं के लिए किए गए उपायों का सुझाव दें। दोनों प्रश्नों को आंसर करने का प्रयास करिएगा। आज के द हिंदू के सत्र में इतना ही रखते हैं। मैं आशा करता हूं आज का सत्र आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं द हिंदू के अगले सत्र में कुछ नए आर्टिकल्स के साथ। तब तक अपनी पढ़ाई करते रहिए, स्वस्थ रहिए और सबसे इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखिए। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।